Hello everyone, so hi, this is Sourabh Raina. I hope आपका इंग्लिश का एग्ज़ाम अच्छा गया हो। काफ़ी लोग Chemistry को लेके काफ़ी टेंस होंगे, बट मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि अगर आपने अगले तीन दिन में अच्छे से Chemistry रिवाइज कर ली तो आपके डेफिनेटली अच्छे मार्क्स आएंगे। चाहे आपके प्री बोर्ड में कम भी मार्क्स आए हुए हैं, तब भी अगर आप अच्छे से रिवाइज कर लेते हो तो आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। और मुझे पूरा विश्वास है कि इस बैच के स्टूडेंट्स का डेफिनेटली अच्छे मार्क्स आएंगे और कुछ स्टूडेंट के 95 भी क्रॉस करेंगे और कुछ स्टूडेंट 100 आउट ऑफ 100 भी ज़रूर लाएंगे, मुझे पूरा विश्वास है। सबसे पहले हम बात करते हैं Organic Chemistry की। Organic Chemistry सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये 33 मार्क्स का ऑलमोस्ट हाफ जो मार्क्स हैं वो Organic Chemistry से आएंगे। इसमें halo alkanes, haloarenes, alcohol, phenol, ether, aldehyde, ketone, carboxylic acid, amines and biomolecules है। सबसे पहले आपको क्या करना है, ऑर्गेनिक की रिवीजन करनी है और अगर आपका ऑर्गेनिक अच्छे से हो गया तो डेफिनेटली आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। ठीक है, मैंने पहली प्लेलिस्ट बनाई है Quick Revision की, 30 टू 35 मिनट्स की है। ठीक है, इसमें मैंने ना सारे टॉपिक कवर किए हुए हैं। ठीक है, तो अगर आप ये देख लेते हो तो मोस्टली आपके सारे टॉपिक क्या हो जाएंगे, कवर हो जाएंगे Organic Chemistry के। ठीक है, तो सपोज हेलो एल्केन्स, हेलो एरीन्स है, तो इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले Quick Revision करनी है। ठीक है, अगर प्लेलिस्ट 3 देखोगे, ये मैंने Organic Chemistry की प्लेलिस्ट बनाई हुई है, तो जैसे ही आपने चैप्टर पढ़ लिया ना, उसके साथ आपको क्या करना है, आपको ऑर्गेनिक रिएजेंट, जैसे ये चैप्टर पढ़ लिया तो इसके सारे ऑर्गेनिक रिएजेंट आपको याद करने हैं। ठीक है, तो आपकी, आपके दिमाग में क्लैरिटी आ जाए कि कौन सी रिएक्शन कैसे होती है। ठीक है, एक बार रिएजेंट याद हो गए ना तो आपको प्लेलिस्ट 2 में जाना। यहाँ पे मैंने PYQ डाले हुए हैं। PYQ से क्या करना है, आपको हर एक चैप्टर का PYQ डाला हुआ है और हर एक चैप्टर के PYQ के कमेंट सेक्शन में आपको PDF मिल जाएगा। आपको PDF डाउनलोड करना है और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, और अगर आपको कोई भी डाउट आता है कोई भी सेक्शन में कि कोई आपको टॉपिक डिफिकल्ट लग रहा है, तो मैंने टॉपिक वाइज भी डिवाइड किया हुआ है। आपको सारे वीडियोस देखने की जरूरत नहीं है, जो आपको टॉपिक में डिफिकल्टी आ रही है आपको उसी में, उसी को सॉल्व करना है। सपोज आपको एसिडिक एंड बेसिक स्ट्रेंथ में आपका गलत हुआ तो ये वाला टॉपिक पढ़ सकते हो, रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन गलत हुए तो आप ये देख सकते हो। ठीक है, सिमिलरली आपको क्या करना है, हर एक चैप्टर का पहले आपको Quick Revision करनी है, उसके बाद आपको रिएजेंट याद रखना है, उसके बाद आपको PYQ सॉल्व करने हैं। ठीक है, आपने ये सब कर लिया। ठीक है, अब मैंने एक और प्लेलिस्ट बनाई है Sample paper की। कुछ लोगों के ऑलरेडी सारी रिवीजन कर चुके हैं लोग, वो चाहते हैं कि वो पेपर सॉल्व करना चाहते हैं, तो मैंने क्या किया, प्लेलिस्ट 4 बनाई है Sample paper. इसमें आपको CBSE 1 का Sample paper जो उन्होंने फर्स्ट Sample paper दिया था, सेकंड प्रैक्टिस Sample paper 1, और बाकी Sample paper भी मैं हर दिन ऐड करूंगा प्रैक्टिस के लिए। ठीक है, छोटा सा आपका टेस्ट भी लूंगा, तो डेफिनेटली ये प्रैक्टिस करना, और अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे तो आपकी तैयारी अच्छे से हो जाएगी।
नेक्स्ट हम बात करेंगे फिजिकल Chemistry की। इसमें तीन चैप्टर है, solutions, electrochemistry and chemical kinetics, 23 marks का, और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड इसमें से क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले सपोज आपने सोल्यूशन की क्या करनी है, रिवीजन करनी है। थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट्स में आपकी रिवीजन हो जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे फिजिकल Chemistry की भी एक सेपरेट प्लेलिस्ट होगी, ठीक है, उसमें आपको सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज और सारे ग्राफ्स देख लेने हैं, ठीक है, क्योंकि फॉर्मूलाज इंपॉर्टेंट है सॉल्व करने के लिए और ग्राफ भी पूछे जाते हैं, तो सारे important formulas and graph suppose solution का आपने देख लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, इस PYQ की प्लेलिस्ट से डाउनलोड करना है पीडीएफ, क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है। और अगर आप चाहते हो कि आपको ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो मैंने Important Questions का भी प्लेलिस्ट यहाँ पे रखा होगा, तो वहाँ से आप एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो और इसमें आपको रीजन बेस्ड क्वेश्चन भी सारे कवर हो जाएंगे, ठीक है। सिमिलरली आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्या करना है, सारे फॉर्मूलाज याद रख लेने हैं, PYQ सॉल्व करना है। अगर आपको एक्स्ट्रा PYQ चाहिए, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस चाहिए आपको, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्लेलिस्ट से सॉल्व कर सकते हो। सिमिलरली आपको केमिकल काइनेटिक्स में भी आपको सारे फॉर्मूला ग्राफ देख के पीडीएफ से सॉल्व कर सकते हो क्वेश्चन, और अगर आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से आप एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। तो ऐसे आपका पूरा फिजिकल Chemistry भी कवर हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे Inorganic Chemistry की। इसमें दो चैप्टर हैं, D N F block element and coordination compound, 14 marks का है, आपको रिवीजन करनी है। उसके बाद आपको क्या करना है, PYQ सॉल्व करने हैं, ठीक है, पीडीएफ। और अगर आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से मिल जाएगा। मोस्टली सब कुछ इसमें क्या हो जाएगा, कवर हो जाएगा। मैं एक्स्ट्रा वीडियो भी इनऑर्गेनिक के अभी डालूंगा, ठीक है। जब आपका सारा कवर हो जाए और अगर आपके पास फ्री टाइम है तो आप क्या कर सकते हो, playlist 4 sample paper definitely solve करना। CBSE 1 जो इन्होंने Sample paper दिया था, 2 प्रैक्टिस Sample paper 1, और साथ में मैं टेस्ट भी लूंगा। तो अगर आप ये सब कुछ कर लेते हो तो डेफिनेटली आपके अच्छे मार्क्स आएंगे, ठीक है। तो मुझे ज़रूर बताना आपके कितने एक्सपेक्टेड मार्क्स है, एक बार फाइनल टाइम ज़रूर बताना कितने मार्क्स आ रहे हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। All the best for your preparation, और मुझे पूरा विश्वास है आप सब अच्छा करोगे।